नमस्कार साथियों, welcome to CLASSAGAIN सबकी कक्षा। CLASSAGAIN सबकी कक्षा में आप सभी का स्वागत है। साथियों, इस वीडियो में हम लोग चर्चा करने वाले हैं climate change के ऊपर। तो आइए हम लोग देखते हैं कि क्या सब है इस टॉपिक के अंदर। तो एक ग्लोबल बॉडी है, उसके द्वारा न्यूज़ निकल के आ रही है कि जो climate change है ये वाइप आउट कर सकता है glaciers को ऑन माउंट किलिमंजारो बाय 2040। 2040 तक माउंट किलिमंजारो पर जो glaciers हैं उसको वाइप आउट कर सकता है ड्यू टू climate change. इस तरह का report निकल करके तब आया जब डब्ल्यू एम, जब WMO यानी कि वर्ल्ड Meteorological Organisation ने अपनी report जारी की। उन्होंने कहा कि 2011 से 2020 तक का जो पीरियड है ये वार्मेस्ट decade है for both land and ocean, जो कि हमारे recorded हिस्ट्री में है। तो इसी प्रकार से वेरियस न्यूज़ आउटलेट में ये खबर निकल के आ रही है कि 2011 से 2020 जो है ये वार्मेस्ट एवर decade है ऑन रिकॉर्ड। और WMO ने ये भी कंफर्म किया है कि 2023 जो है वो वार्मेस्ट ईयर था ऑन रिकॉर्ड, और प्रीवियस रिकॉर्ड होल्डर जो था ये 2016 था, जिसको कि वार्मेस्ट ईयर ऑन रिकॉर्ड माना जा रहा था। तो आइए हम लोग इस न्यूज़ को डिटेल में कवर करते हैं। तो glaciers shrank 1 metre in a year in a decade, ये WMO का न्यूज़ है। तो 2011 से 2020 का जो decade था, the warmest ever recorded in history saw the lowest number of deaths from extreme event, इस तरह का report, अ, में कहा गया है WMO के द्वारा। The agency attributed this to an improvement in the early warning system driven by improvements in forecasting and better disaster management. तो ऐसा क्यों हो पाया? मतलब कि जो है 2011 से 2020 वार्मेस्ट ईयर एवर तो हमारे recorded हिस्ट्री में रहा ही, इसके अलावा जो है जो भी डेथ हुए हैं उस डेथ की संख्या जो है वो हमें कम देखने को मिल रही है इस दौरान। The lowest number of deaths from extreme event, जो भी extreme event हैं लाइक साइक्लोन्स हुआ या फिर अर्थक्वेक्स हुआ या फिर climate change की वजह से जो भी extreme events था, तो उस वजह से जो डेथ हो रही थी वो डेथ की संख्या जो है वो लोवेस्ट नंबर्स में हमें देखने को मिला। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए क्योंकि जो हमारी early warning system है इसमें इम्प्रूवमेंट आया है, और जो forecasting हो रही है वेदर का या फिर जो प्रीकास्टिंग मतलब जो forecasting होती है कोई भी extreme events का, वो हम लोग बेटर तरीके से कर पा रहे हैं, और जो disaster management है वो भी हम लोग बेटर कर, तरीके से कर पा रहे हैं due to the improvement in technology. In India for instance, improvement in forecasting cyclone formation And the time it took to reach land have led to a greater preparedness and evacuation of those at most at risk. तो अगर हम लोग फॉर एग्जांपल भारत की बात करें तो यहाँ जो इम्प्रूवमेंट हुआ है इन forecasting cyclone formation और जो टाइम हमें मिलता है जब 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 हमें पता चला कि जो साइक्लोन्स है या फिर इस तरह के एक्सट्रीम इवेंट्स जो हैं होने वाला है और वो पॉपुलेटेड रीजन में पहुँचने में जो समय लगता है, इस दौरान जो है हम लोग अपने लेवल पे प्रिपेयर्ड हो जाते हैं और फिर जो भी रिस्क में है उनको हम लोग इवैक्यूएट भी कर लेते हैं। तो इस तरह का जो प्रिपेयर्डनेस है और इवैक्यूएशंस हैं, इस वजह से नंबर ऑफ डेथ की संख्या हमें डिक्रीज्ड अमाउंट में देखने को मिल रही है। 2011 से 2020 का जो decade था was the first since 1950 when there was not a single short term event with 10,000 death or more. 2011 से 20 का दशक एक ऐसा दशक रहा 1950 से जिसमें कि कोई भी ऐसा इवेंट नहीं था जिसमें कि हमें 10,000 के लगभग मौतें या फिर उससे अधिक मौतें देखने को मिल रही हैं, ऐसा report में कहा गया है। In the global climate 2001 to 2020 a decade of acceleration, इस तरह का जो report आया है इस नाम से, उस report में ये क्या कहा गया है। The report also says that this was the first decade that the depleted ozone hole visibly showed recovery. और ये decade एक ऐसा decade था जिसमें कि ये जो ozone लेयर है, उस ozone लेयर में जो ozone होल हो गया था, उस होल में भी हमें डिक्रीमेंट देखने को मिल रहा है। That the depleted ozone hole visibly showed recovery, हमें यहाँ पे रिकवरी देखने को मिल रहा है। Glaciers that were measured around the world thinned by approximately 1 meter per year on an average. और जो glaciers थे वो per year on an average 1 metre से श्रिंक कर गया है between 2011 and 2020। Greenland and Antarctica lost 38% more ice during this period. और इस पीरियड में Greenlan और जो एंटार्क्टिक रीजन है उन्होंने लॉस किया है अड़तीस percent, thirty eight percent of ice, मतलब 38% ज़्यादा आइस उन्होंने लूज किया है। Then during the 2001 to 2010 period, 2001 से 2010 के पीरियड में जितना लॉस हुआ था आइस का, उससे 38% अधिक लॉस जो है हुआ है 2011 से 2020 के दशक में। The report also had a mention of the 2021 Uttarakhand rock avalanche that was triggered from the breach in the Nanda Devi glaciers in the Himalayas. ये जो report आया है, इस report में उत्तराखंड रॉक एवलांच जो हुआ था अभी 2021 में, उस बारे में भी इस report में दिया गया है। The report further underline the human caused climate change significantly increase the risk from extreme heat events. तो जो report है उसमें यह भी बताया गया है कि जो ह्यूमंस के वजह से जो climate change हो रहे हैं, वो सिग्निफिकेंटली इंक्रीज़ किया है और ये इंक्रीज होने के वजह से it has increase the risk from extreme heat events. Heat waves were responsible for the highest number of human casualties. जो हीट वेव्स हैं ये रिस्पॉन्सिबल था for the highest number of, अधिक संख्या में जो ह्यूमन कैजुअलिटीज़ हुई हैं उसमें हीट वेव्स का कंट्रीब्यूशन बहुत अधिक था। While tropical cyclones caused the most economic damage, जबकि जो ट्रॉपिकल साइक्लोन है उन्होंने सबसे अधिक इकोनॉमिक डैमेज पहुंचाया है हमारी इकोनॉमी को। मतलब कि जो इंफ्रास्ट्रक्चर लॉस है वो साइक्लोन्स के वजह से अधिक हुआ है और जो डेथ हुआ है वो डेथ अधिक हुआ है due to heat waves. Public and private climate finance almost doubled during the period. और इस पीरियड में 2011 से 20 के पीरियड में जो पब्लिक और क्लाइमेट फाइनेंस हैं वो लगभग लगभग दो गुना हुआ है इस पीरियड में। However, it needed to increase at least 7 times by the end of this decade to achieve climate objectives. लेकिन ये पर्याप्त नहीं है, हमें इस दशक के अंत होते होते मतलब कि 2030 तक जो है हमें इस क्लाइमेट फंडिंग को, जो ये क्लाइमेट फाइनेंस है, इसे 7 गुना से भी अधिक लेकर के जाना पड़ेगा, इंक्लूडिंग और ताकि हम लोग ताकि हम लोग अचीव कर सके क्लाइमेट ऑब्जेक्टिव्स को, जो कि including keeping global temperature from rising by more than 1.5 degree Celsius by the end of the century. और जो इस सेंचुरी के अंत तक जो हमने टारगेट सेट किया है 1.5 डिग्री सेल्सियस से अधिक टेम्परेचर को, ग्लोबल टेम्परेचर को इंक्रीज नहीं होने देना है, उस चीज़ को कंटेन करने में अगर हमें सक्सेस पाना है तो हमें जो क्लाइमेट फंडिंग है, क्लाइमेट फाइनेंस है, इसमें और भी अधिक अमाउंट में पैसे इन्फ्यूज़ करने पड़ेंगे ताकि जो climate change को लेकर के जो इनिशिएटिव्स हैं उसको अच्छे तरीके से किया जा सके। तो ये था हमारा climate change को लेकर के जो report आया था WMO के द्वारा उस बारे में। तो साथियों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं हम लोग अगली वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।